असलाम वालेकम दोस्तों आज की वीडियो में मैं आपको पताने वाले हूं गयास स्टाफ कैसे क्लीन करते हैं है तो चल यह शुरू करते हैं तो यह हैं हमारा गयास तौ आप देख सकते हैं इसके हालत बहुत बुरी है इसके निचे हम चोटे बाउल्स रखते हैं जो भी गिर तो इसमें ही गिरेगा नीचे जमीन खराब नहीं होगा इसलिए देख सकते हैं आप इसके अंदर कितना किरा हुआ है आप हम इसे क्लीन करेंगे पहले नीम्बू इस पर नी छोड़ेंगे नीम्बू है अब हम इसमें डाल देना है चुले के ओपर इसके बाद हम दालेंगे बेकिंग सोडा नीम्बू और बेकिंग सोडा से चुले बहुत वाइट होता है अब देख सकते हो इसमें थोड़ा-थोड़ा कफ आ रहा है नीम्बू और बेकिंग सोडा मिक्स करने से जो नीम्बू हम लिए थे उसी से हम क्लीनिंग करेंगे अब देख सकतो हो इस तरह से आप क्लीन कर लिजी तो स्टाव पे तेल जादा गिरता है चिकना पन जो भी होता है वह चले जाएगा नीम्बू और बेकिंग सोडा से इसलिए हम यह यूज कर रहे हैं अब एक बार ट जाएगा इसका तो अच्छे से दोने के बाद हम इस पर पानी दाल आ यह तो आप देख सकतो इस तरह पानी दाल के हमें क्लीन के लेना है जितना इस पर कच्रा था वह सब हट चुका है देख सकते हैं आप कितना क्लीन लग रहा है स्टफ यह method easy है और तो यह जगा है जहां पर हम रखते हैं तो इस पर भी ज़्यादा कच्छा था इसलिए हमने clean कर लिया पानी से यह जगा पर हम हमारा stuff रख देंगे तो देख सकते हो कितना white clean नजर आ रहा है अगर आपको हमारा इस cleaning वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज लाइक शेर कमेंट और सब्सक्राइब तो मैं चानल आईशा स्क्वीन